हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sansCARi sumit. सामने अपने हैं All New Dzire 2024 वाली नई वाली डिजायर का base model LXI variant. ये वही मॉडल है जिसके लिए आप मेरे चैनल पे बार बार आके चेक करते हो कि भाई ने अब तक क्यों नहीं डाला बेस मॉडल, है या नहीं। ये मैं नहीं कहता, ये आप ही लोग कहते हो। भाई फाइनली आ चुका है, शुरुआत हो चुकी है हमारी पूरे सारे वेरिएंट्स की सीरीज की बेस मॉडल से, LXI variant से। और इस वेरिएंट या इस गाड़ी से, चौथी जनरेशन की डिजायर से कंपनी ने इतने सरप्राइजेस दिए हैं, कहने क्या। हालांकि आदत तो कंपनी की मारुति की पहले से है, लेकिन कभी-कभी वो निगेटिव रीजन से हो जाती थी, लेकिन इस गाड़ी से ऐसा धमाका किया है भाई, जबरदस्त लुक्स दे दिया जिसको लोग ऑडी ऑडी कहने लगे, जबरदस्त फीचर दे दिए बेस मॉडल में। जो लोग कहते थे कि यार बेस मॉडल में कम से कम फ्रंट की पावर विंडो तो दे दो, कुछ तो दे दो, इसमें ऐसे फीचर दिए आपको आप फ्रंट की क्या रियर की भी पावर विंडो दे देंगे, आपको रियर डिफॉगर दे देंगे, प्रोजेक्टर दे देंगे बेस मॉडल में। और कीमत की बात करोगे तो कीमत ऐसी रख दी, एक्सपेक्टेशन से भी बीस तीस हज़ार रुपये कम ही दे दी कंपनी ने। उसके ऊपर से जो बिल्कुल भी एक्सपेक्टेड नहीं था वो थी सेफ्टी। सेफ्टी में अगर ये तीन स्टार भी ले आती तो लोग जय जयकार कर देते, लेकिन लाई तो लाई, पाँच स्टार लेकर आई, इससे ऊपर कुछ नहीं है। और भाई जो उम्मीदें थी वो पार कर गई है ये वाली डिज़ायर। लोग तारीफ ही तारीफ कर रहे हैं, खुशी खुश हैं, तो हम क्यों ना हो खुश भाई। जीत तो लोगों की हो गई ना। लोग मजबूरी में अदर ब्रांड्स की तरफ जाते थे, लेना वो सुजुकी चाहते थे, मारुति चाहते थे, लेकिन यार कहते थे सेफ्टी वेफ्टी, लेकिन अब कोई रीज़न ही नहीं बचा इसको नकारने का। उम्मीद है आगे भी इसी तरह का जो पूरा कारवां चलता रहेगा मारुति का। लेकिन शुरुआत कर देते हैं हम इसके बेस मॉडल LXI variant से dzire 2024 के। और अगर कीमत की बात कर ले तो कीमत धमाकेदार रखी है छः लाख उन्यासी हज़ार रुपये, six lakh seventy nine thousand rupees ex showroom. और आप कहोगे मैं तो ऑन रोड लूंगा, भाई ऑन रोड बता दो तो उत्तराखंड में रुद्रपुर में आकांक्षा ऑटोमोबाइल पे ये ऑन रोड पड़ रही है लगभग लगभग कितने की, सात लाख पिचासी हज़ार रुपए की। सात लाख पिचासी हज़ार रुपए में आपको चौथे नंबर की कोई बेस्ट सेलिंग कार या ये कहें नंबर वन सेडान आपको मिल जाएगी सात लाख पचासी हज़ार में इस लुक के साथ। सारी चीज़ें बता दो एक एक करके कि बेस मॉडल में कंपनी ने क्या क्या चीज़ें स्टैंडर्ड कर दी है और क्यों सबसे ज़्यादा डिमांड में रहने वाला ही है। अब एक एक करके देख लो भाई। सबसे पहले तो लुक देखो इसका, क्या बात है, ब्लैक ब्लैक सब कुछ दे रखा है यहाँ पर। और जो ये ब्लैक है आप देख रहे हो ऊपर के वेरिएंट में सब कुछ ग्लॉसी ब्लैक है, इसमें नहीं है, फिर भी ये पूरा जच रहा है। ये इसके साथ जो हेडलैम्प यूनिट है ना उसके साथ पूरा मर्ज हो जा रहा है। हेडलैम्प यूनिट भी अंदर से पूरी की पूरी स्मोकी कर रखी है, देखो ग्लॉसी ब्लैक, सिर्फ एक दूर से चमकता हुआ प्रोजेक्टर दिख जाता है, वो भी है अपना हेलोजन बल्ब के साथ। हाई एंड लो यही काम करेगा। उसके साथ इंडिकेटर यहाँ हो गया, यहाँ हो गया टिन्ना मुन्ना सा अपना पायलट लैंप। जैसे ही एक मोड ऑन करोगे आप, शाम होगी तो वही जलने वाला है। उसके साथ साथ नीचे आपको फॉग लैंप की जगह मिल जा रही है, अच्छी चीज़ है, वो डिजॉल्व नहीं है, फॉग लैंप की जगह अभी भी है। आप शोरूम से ही एसेसरी के तौर पर वो लगवा सकते हो। चौड़ाई बहुत ज़्यादा लग रही है पहले से, लेकिन सिर्फ लगी रही है डिज़ाइन एलिमेंट्स की वजह से। चौड़ाई पहले की तरह सत्रह सौ पैंतीस एम एम की, one seven three five M M की। आ जाते हैं साइड प्रोफाइल की तरफ, तो यह कुछ साइड से गाड़ी, इससे तो आप वैसे ही दूर से कह दोगे भाई LXI LXI, बाकी डोर हैंडल भी ब्लैकड आउट है, ये चीज़ पहचान है। बाकी इस पर आप लगवा लोगे ऊपर से, आपकी मर्जी होगी तो।
बाकी कई तो सीधा कहते हैं भाई इसे उतारो, एलॉय व्हील लगा लो। एलॉय व्हील भी कंपनी अपने साइड से ऑफर कर रही है। वैसे एक सौ पैंसठ अस्सी आर चौदह, चौदह इंच के व्हील्स हैं। बाकी उसके साथ डिस्क ब्रेक आगे आपको मिल जाती है, पीछे अपने ड्रम ब्रेक। बेस मॉडल है तो इसका मतलब ये नहीं है सिर्फ डिस्क ही डिस्क है, डिस्क के साथ साथ A B S, E B D, E S P, traction control, hill hold control सब कुछ दे दिया। ब्रेकिंग सेफ्टी से रिलेटेड सब कुछ है, ब्रेक असिस्ट वगैरह सब दे दिया भाई। और बताओ, बाकी जो पहचान है हमेशा से आता है भाई, फेंडर पे इंडिकेटर ये यहाँ पर मिल ही रहा है आपको। मिरर अपने बाहर से ही एडजस्ट होने वाले हैं, मतलब जो नेक्सा में चीज़ें कर रखी है ना कंपनी ने, वो एरिना में भी शुरू हो गई हैं। Basic features कुछ देंगे, लेकिन कुछ चीज़ें तो छोड़ ही देंगे, वो चीज़ यही है। लेकिन ये भी लगवा लेते हैं लोग, मैंने खुद लगवा रखा है, कोई टेंशन नहीं, कोई ज़्यादा बड़ा खर्चा नहीं है, लंबा चौड़ा, घबराने वाली कोई बात नहीं। इन चीज़ों की वजह से बेस मॉडल को जो छोड़ देते हैं वो भाई जाग जाओ, ठीक है, ये कोई ज़्यादा लंबी चौड़ी चीज़ें नहीं है। डोर हैंडल अपना ब्लैक आउट है, इस पर चाहे क्रोम लगवा लो चाहे पेंट ही करवा लो, ये भी ज़्यादा बड़ा खर्चा नहीं है। बाकी जो साइड प्रोफाइल है वो पूरी बिल्कुल डिट्टो हो जाएगी ऊपर के वेरिएंट की तरह, क्योंकि आप इसको भी ब्लैक आउट करवा लोगे यहाँ से। फिलहाल ये है पूरी पूरी स्टॉक कंडीशन में गाड़ी। और सबसे अच्छी चीज़ का बेस मॉडल में भी आपको वहाँ शार्क फिन एंटीना मिल रहा है। भाई नेक्सा वाली पूरी की पूरी चीज़ें कॉपी कर दी हैं, वही थीम पे आ गए हैं कि भाई हम करेंगे तो धमाकेदार चीज़ें ही करेंगे, चाहे नेक्सा हो चाहे एरिना हो। बहुत से लोग कहने लगे थे ना सब कुछ नेक्सा को ही मिल जा रहा है, एरिना को क्यों कुछ नहीं मिल रहा, तो लो जी मिलने लगा। यहाँ पर आपको व्हील बेस की बात कर ले तो मिल जाता है मोटा मोटा 2450 एम एम का 2450 एम एम, ग्राउंड क्लियरेंस है लगभग लगभग 163 एम एम का, लगभग क्या पूरा 163 है, पहले से वही चलता आ रहा है। बाकी यह है पूरी प्रोफाइल साइड से, लंबाई उतनी है वही 4 मीटर, उससे ऊपर जा नहीं सकता, three double nine five M M. आ जाओ अब कहाँ रियर की तरफ। रियर ऐसा नहीं दिखाऊंगा भाई, रियर तो मेरी जो कहता है ना फेवरेट प्रोफाइलों में से एक है, रियर दिखाऊंगा तो जो पूरे इसके जलवे हैं, जिस चीज़ के लिए फेमस होने वाली है उसके साथ दिखाऊंगा ना। ये दिन में लाइट जला के घूमेंगे लोग, ये देखो क्या बात है। टेल लैंप चाहे टॉप मॉडल लो चाहे बेस मॉडल लो, आपको सेम ही मिलने वाली है, यही मिलेगी टेल लैंप असेंबली पूरी की पूरी। ये आपको इस तरह से पूरा tri beam, tri angle, tri कुछ भी बोल दो भाई, तीन तीन आपको एंगल से दिख रहे हैं, मस्त लग रहा है देखने में। यहाँ पर आपको मिल जाता है इस तरह से स्टॉप लैंप, एलईडी है, जैसे ब्रेक दबाएगी ये जलने वाला है, और ये इल्यूमिनेशन अच्छा है काफ़ी ज़्यादा। और बाकी ये हो गया यहाँ पर रिफ्लेक्टर इस तरह से, बाकी ये हो गया इंडिकेटर, ये है रिवर्स लैंप। और अच्छी चीज़ है, सब कंपनियों ने ये सिस्टम कर लिया है कि भाई रिवर्स लगाते ही एक साइड नमूना सा जल जाता है, सिर्फ दिखाने के लिए भाई हमें देखना भी है, अंधेरे में यही रोशनी देते हैं बिल्कुल डार्क में ना, तो ये चीज़ अच्छी है, दोनों साइड बल्ब होने चाहिए ठीक ठाक रोशनी देते हुए। एक दो तीन चार, चार पॉइंट मिल रहा है रिवर्स पार्किंग सेंसर, अच्छी चीज़ है, इसमें कॉस्ट कटिंग नहीं हुई। बाकी अच्छा लग रहा है डिज़ाइन ओवरऑल पूरा। ऊपर के वेरिएंट में ये चीज़ आपको ग्लॉसी ब्लैक के साथ या क्रोम पट्टी मिलती है, लेकिन इसमें आपको इस तरह से मिल रहा है। बाकी सब कुछ हो जाता है भाई दुनिया में, लेकिन अच्छी चीज़ है। कीमत आप कम नहीं करवा सकते शोरूम में, तो कंपनी ने खुद से ही कीमत कम करके दी है, सिर्फ छः लाख उन्यासी हज़ार रुपये, six lakh seventy nine thousand rupees ex showroom. बाकी यहाँ पर देखोगे फ्यूल फिलर कैप है, बेस मॉडल में आपको सिर्फ पेट्रोल ही मिलेगा ऑप्शन, आप सीएनजी की तरफ नहीं जा सकते। और कैपेसिटी है सैंतीस लीटर की, सैंतीस लीटर से ये मत सोचना भाई बस सैंतीस लीटर, कम से कम चालीस पैंतालीस लीटर होनी चाहिए। तो भाई कितना चलोगे इसमें भी सैंतीस लीटर डलवा के, एवरेज इतना ज़बरदस्त है, रेंज आपको सबसे अच्छी मिल रही है सेगमेंट में, लगभग लगभग 900 किलोमीटर की रेंज मिल जा रही है। एवरेज कितना है वो अभी वहाँ जाके दिखा दूंगा जब इंजन की बात होगी। फिलहाल बेस मॉडल आ चुका है, शुरुआत हो चुकी है, बोनी हो रही है अपनी। ऐसे बोनी तो भाई गोवा में जाकर इसके टॉप मॉडल से कर ही ली थी, लेकिन LXI वेरिएंट है, नई नवेली dzire 2024 का कीमत है सिर्फ और सिर्फ कितनी, छः लाख उन्यासी हज़ार रुपये, six lakh seventy nine thousand rupees. अब ये कितनी बढ़िया है वो आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगाओ भाई, छः लाख उनचास हज़ार रुपये, मोटा मोटा साढ़े छः लाख रुपये इस समय स्विफ्ट की बेस मॉडल की कीमत है, है ना। छः लाख पैंसठ हज़ार रुपये लगभग लगभग बलेनो के बेस मॉडल की कीमत है, जिसमें स्टैंडर्ड यही फीचर हैं जो इसमें ही मिल रहे हैं। तो आप इस चीज़ से समझो कितनी बढ़िया, और छः एयरबैग स्टैंडर्ड के साथ, 5 स्टार सेफ्टी स्टैंडर्ड के साथ ये चीज़ मिल रही है इस कीमत में, जो कि बहुत सही है। और इंट्रोडक्टरी बोला है कंपनी ने, कहा है जितना मौका है लूट लो, बाकी ये साल ख़त्म तो ये रेट ख़त्म। ठीक, अब आ जाते हैं कहाँ, अंदर की तरफ। अंदर के लिए देख लो सबसे पहले चाबी, बिल्कुल पहले की तरह अब नहीं आ रही, बिल्कुल फुद्दू सी चाबी जो होती थी, अब ये वाली भी इसमें आ चुकी है बेस मॉडल में ही। दो देखें, हाँ कोई आवाज़ नहीं है, पिक पिक वगैरह। ये हो गया लॉक अनलॉक, और उसके साथ साथ एक बार अगर खोलें तो ये है कुछ अंदर के नज़ारे। वाह जी वाह, सेट है मामला। एक बार इसको लगा दें, टी तो कर ही रहा, अच्छा बाहर की लाइट कर रही है, अब ये करने लगा, छोड़ो अभी लगाएंगे। फिलहाल आ जाते हैं डोर ट्रिम पे। डोर ट्रिम आपको ब्लैक के साथ ग्रेज कलर का कॉम्बिनेशन, अच्छी चीज़ है कि वही सारी चीज़ें दे रखी है जो ऊपर के वेरिएंट में है। पूरा पूरा सॉफ्ट टच यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, बाकी इस तरह से आपको मिल जाता है यहाँ पर प्रिज्मेटिक डिज़ाइन। ओके रिपोर्ट। बाकी यहाँ से पता लगेगा वी एक्स आई में भी आपको वो मिल जाता है क्रोम वाला, लेकिन यहाँ पर आपको पूरा का पूरा ब्लैक मिल रहा है। देखने में ये भी अच्छा लग रहा है। जहाँ ब्लैक के साथ दूसरा कलर इस तरह से लाइट कलर हाईलाइट हो जाता है तो वहाँ खिल जाता है इंटीरियर, वो यहाँ हो रहा है। चारों पावर विंडो गिफ्ट मिल गया भाई, इस तरह से ऑटो अप ऑटो डाउन मिल जा रहा है। बाकी यहाँ पर सेंटर लॉक करने के लिए कोई भी मिरर के लिए यहाँ पर जगह नहीं दी हुई, क्योंकि हाथ से बाहर से एडजस्ट हो रहे हैं। लेकिन जैसा मैंने बताया कोई भारी चीज़ नहीं है, दस ग्यारह हज़ार रुपये में काम फिट हो जाता है पूरा, यहीं पर ही लग जाता है ओरिजिनल स्टाइल में। ओके रिपोर्ट। नीचे बॉटल होल्डर हो गया, यहाँ पर हो गया अपना इस तरह से कुछ भी अदर सामान, यहाँ भी बोतल आ जाती है। वैसे पहले तो केवल मैप पॉकेट पतली पतली होती थी, इसमें भी बोतल आ जाती है। स्पीकर ग्रिल एक दो तीन चार, चारों के चारों डोर में ग्रिल ही ग्रिल मिल रही है आपको, स्पीकर नहीं मिल रहा। रीज़न है क्योंकि म्यूजिक प्लेयर आपको लगवाना है। भाई छः उन्यासी कीमत दे रखी है, क्या क्या लोगे। चलो एक एक करके बाकी चीज़ें बताते हैं, आगे बढ़ जाते हैं सीट पे। तो सीट आपको चाहे टॉप लो चाहे नीचे का लो, आपको फैब्रिक वाली ही मिलेगी, हेडरेस्ट एडजस्टेबल के साथ ही मिलेगी फ्रंट के, जो कि अच्छी चीज़ है। एयरबैग आपको सब में मिलेंगे, दो सीट के साइड में, दो साइड कर्टन और दो हो गए फ्रंटल इंपैक्ट को बचाने के लिए। चलो अब क्या करें, बैठ ही जाएं इस पर। ए, आहा, बैठ गए। अब अंदर बैठते पहला इंप्रेशन जो मुझे दे रहा है बेस मॉडल का वो दे रहा है ये, क्योंकि स्टीरियो नहीं है, लेकिन वो भी लग जाएगा, कोई भारी चीज़ नहीं है। चलो एक बार ये बंद ही कर लेते हैं।
हाँ, एक साथ दो दो गुड न्यूज़ मिली है। एक तो डिज़ायर ने 5 स्टार रेटिंग ली है और इतनी कम कीमत पर लॉन्च हुई है, और दूसरी सीजन का पहला स्नोफॉल हुआ है नॉर्थ ईस्ट में, देखते ही मजा सा आ गया था। लेकिन वो स्नोफॉल जो नॉर्थ ईस्ट में उसकी फीलिंग आपको लेनी है, सर्दियां तो आ ही चुकी है ना, तो भाई आप ले सकते हो कैसे, एक ही तरीका है सिर्फ, Involve वन का Snowfall Perfume, बर्फ का गोला अपनी गाड़ी में रख के। आपको बस करना यह है कि इस कैन को, जो कि बिल्कुल इस साइज़ की बनाई हुई है कि आपके कप होल्डर में आराम से फिट हो जाए, या फिर आप चाहो फ्लॉन्ट करना है क्योंकि इन्वॉल्व का परफ्यूम ले रहे हो आप, तो आप इसमें मिलने वाले थ्री एम टेप के साथ इसको लगा सकते हो डैशबोर्ड पे। लोग भी देखेंगे कि भाई ज़बरदस्त जो आपको ठंडा ठंडक वाली खुशबू मिल रही है वो किस चीज़ से मिल रही है, Involve वन के Snowfall Perfume से मिल रही है। और बर्फ़ का गोला ऐसे नहीं कहते, सीरियसली एक बार फील करो इसे, खुशबू लो। ऊपर से आप इसको रेगुलेट भी कर सकते हो, कम ज़्यादा, मतलब ज़्यादा बर्फबारी चाहिए कम बर्फबारी चाहिए उस हिसाब से। मजाक एक तरफ है, लेकिन वाकई में बहुत बढ़िया फ्रेशनेस वाली फीलिंग देती है। हमेशा की तरह नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहाँ जाकर चेकआउट करो और आप बाय कर सकते हो बिल्कुल दस परसेंट डिस्काउंट के साथ भाई के। जाकर चेकआउट करो Involve वन का Snowfall Perfume. इसको लगा देते हैं यहाँ और आप देख लो। अरे भाई भर्राटा, ये हाँ एक पॉइंट पे रखेंगे, आप चलाते हैं। देखो सबसे बढ़िया चीज़ या बेस मॉडल में यहाँ पर भी हुआ, पहले देखा, पहले पुराने वाला बिल्कुल वैसा होता था, बस केवल सुई सुई होती थी स्पीडोमीटर की बस। अब ये आपको मिल चुका टैको के साथ, क्लच दबाया, सेल्फ लगाया, गाड़ी हो गई है स्टार्ट और जलवे ही जलवे। <laughs> बेस मॉडल देखो कितना खूबसूरत यूनिट आ गई है यार। ऑटोमेटिक ऐसी लगता है, ऐसा खूबसूरत सा लगता है ना कि भाई हम बहुत प्रीमियम ऊपर की गाड़ी में बैठे हुए हैं। हालांकि आप पैसे दे रहे हो सिर्फ छः लाख उनासी हज़ार एक्स शोरूम। ये digital AC मिल रहा है आपको यहाँ पर, आप देखो मैक्स एसी की यहाँ पर दे रखा है बटन, तो एक बार जैसे ही आप गर्म गाड़ी में आओगे सीधा सीधा बहुत भभका हो रहा है, आप कुछ नहीं करोगे, आप सीधा ये जो शीशा है इसको एक बार दबाया, ये ऑटो डाउन हो गया और सीधा इसको दबा दिया, भर मैक्स एसी अपना बिल्कुल अंदर से यहाँ से हवा मारेगा और यहाँ से निकल जाएगी सारी की सारी गर्मी। चलो भाई इसको कर लिया हमने यहाँ और इसको कर दिया बंद। वन टच बहुत, यानी आप कहोगे यार ये क्या फीचर होते हैं one touch up and down, लेकिन भाई बहुत ज़रूरी है ये one touch up and down, जब यूज़ कर लेते हो तब आपको पता चलता है। चलो भाई आ जाते हैं स्टीयरिंग व्हील पर, बिल्कुल कोरा सादा सा स्टीयरिंग व्हील आपको मिल जाता है, हालांकि फ्लैट बॉटम है ये भी, ठीक है। हॉर्न की बात करें, हॉर्न भी इसमें टू टोन मिल रहे हैं, बहुत अच्छी चीज़ है। बेस मॉडल में भी आपको दो दो हॉर्न का कॉम्बिनेशन दे रखा है। यहाँ पर हेडलैम्प का स्टॉक है जो कि अपने एक बार जला के देखें आप, हाँ भाई देखो रोशनी दिख रही है सामने, तो हेडलैम्प का है और अच्छी दे रही है रोशनी है। और अच्छी चीज़ है प्रोजेक्टर में आप अपने हिसाब से एलईडी भी लगवा सकते हो, कोई दिक्कत ही नहीं है यार, कोई टेंशन नहीं है। बेस मॉडल बहुत सहूलियत वाला लगता है मुझे तो। हालांकि मेरे से कहोगे कि तो भाई तुम कौन सा ले लोगे, तो अगर मुझे पैसे बचाने का मन है तो मैं बिल्कुल बेस ले लूँगा, लेकिन अगर थोड़ा सा हाथ ढीला छोड़ा तो मैं वी एक्स आई वगैरह पे भी नहीं जाऊँ, मैं जाऊँगा सीधा सनरूफ वाले टॉप पे, क्योंकि भाई उसमें फिर मुझे कुछ कराना ही नहीं है, उसमें सिर्फ मुझे पैसे देने एक बार, that's it. ठीक, तो यहाँ पर हो गया अपना ये हेडलैम्प का स्टॉक, यहाँ पर हो गया ये वाइपर का स्टॉक। अंदर की बात कर लें तो बहुत देखा भाला स्विफ्ट में सब कुछ समझ लिया आपने इसकी कहानी। ये हो गया टैको, यहाँ हो गया स्पीडो और बीच में आपको यहाँ पर मिल जाता है एम आई डी। ऊपर टाइम भी दिख रहा है और नीचे आपको दिख रहा है फ्यूल गेज। लिप टिप करता हुआ फिलहाल इस जगह से, इस स्टॉक से ट्रिप और इस स्टॉक से आपको माइलेज, रेंज, ये सब कुछ दिख जाए। बस इतना ही काम है इसका, वो पूरा कर दिया उसने। बाकी एडजस्टमेंट, हाँ भाई एडजस्टमेंट भी दे रखा है। टिल्ट है, टेलीस्कोपिक नहीं है। और उसके अलावा आ जाते हैं यहाँ पर तो बता ही दिया कुछ नहीं है। बाकी लगवा लोगे आप अपने हिसाब से, लोग नौ नौ इंच लगवाते हैं इसमें, बिल्कुल चलता है बढ़िया। बाकी आप कंपनी से ही नौ नौ इंच भले ही मैं कह रहा हूँ, लेकिन अब वो वाला टाइम नहीं रहा। मारुति ही खुद अपनी साइड से वो एक नाकामिची या कुछ ऐसा करके ब्रांड है बढ़िया सा इनका, और वो भी लगा के देते हैं बिल्कुल वही जैसा आफ्टर मार्केट होता है ना वो चीज़। पहले मजबूरी होती थी कि छोटे छोटे वाले पायनियर वगैरह के मिलते थे, लेकिन अब वो ऑप्शन आ गया एंड्रॉइड वाले, मस्त चलता हुआ। टिकटॉक टिकटॉक। उसके अलावा ये यूनिट बता ही दिया आपको। नीचे आ जाता है बारह वोल्ट का सॉकेट है, फ़ोन रखने की जगह है, कप होल्डर है। यहाँ पर हो गया अपना, एक बार दबा के कोई आवाज़ नहीं, कुछ नहीं, साइलेंटली लग गया है रिवर्स गियर, ठीक है। आपको इस फीडबैक से पता, खुद से पता लग जाएगा ऐसे लगाने के तरीके से कि हाँ ये एंगेज हो गया है। लेकिन बीप दे देते तो वो और अच्छा रहता, क्योंकि पीछे सेंसर तो है ही, ठीक है। बाकी हो गया यहाँ पर हैंड ब्रेक, और उसके अलावा कुछ नहीं है, आर्मरेस्ट वगैरह। यहाँ पर देखें तो ये आपको मिल जाता है इस तरह से ग्लो बॉक्स, स्पेस ठीक ठाक है। बाकी ये सजा दिया है थोड़ा सा, ऐसा हल्के हल्के रेशे डाल दिए हैं कि वुडन है, लेकिन भाई ऊपर के वेरिएंट में वुडन मिलता है। यहाँ पर आपको ये ऐसे लाइनिंग लाइनिंग मस्त है, लेकिन देखने में देखो जच रहा है ये भी। कोई भी बंदा ये वाला वेरिएंट भी लेता है, ये चीज़ें नहीं भी कराता, ऊपर स्टाइलिंग किट नहीं भी लगवाता, तब भी जचेगा, अच्छा लग रहा है। बाकी डे नाइट वाला कुछ नहीं है, ठीक है। बाकी बड़ा खर्चा नहीं है अभी, ये भी चेंज हो जाता है। यहाँ पर हो गया अपना कुछ भी नहीं, यहाँ पर हो गया अपना कुछ भी नहीं। उसके अलावा क्या चीज़ बची, यहाँ बची है, ये बता ही दिया आपको। बाकी क्या बचा, हाँ कुछ तो ये बचा है। ये हो गया अपना ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ करने के लिए बटन। बाकी यहाँ पर engine auto start stop on off करने के लिए बटन। बाकी उसके साथ हेडलैम्प के लेवल को ऊपर नीचे करने के लिए। तो देखो भाई, मैं भाई फैला हुआ बंदा हूँ, ठीक है, मुझे चाहिए होती है चौड़ाई, ऐसे टांगे फैली रहे। तो मेरे को ये जो यहाँ पर जो आजकल की गाड़ियाँ हैं ना, मैं अपनी पर्सनल वो बता रहा हूँ आपको, भले ही मेरे को आप बी एम डब्ल्यू ला दो जिसमें यहाँ पर इस तरह से सेंटर कंसोल ऐसा आता ऊंचा उठा हुआ, भाई वो यहाँ ठुकता है मेरे को, मेरे को बड़ी दिक्कत। पतले पतले बंदों को ऐसे टांगे नहीं फैलती इतनी, है ना, इस तरह से नहीं फैलती, बाहर को जोर नहीं लगता, तो उन्हें तो कोई दिक्कत नहीं है, उनके पैर ऐसे भी कंट्रोल मतलब रिलैक्स पोजीशन में होते हैं। लेकिन भाई अपने मोटे मोटे बंदे अपने ऐसे चाहिए होता, टांगे फैलती हैं, और जब ये फैलाव आता है तो भाई यहाँ पर ये ठुकता है और ये इतना दर्द करने लगता है बिल्कुल। कितना पैसा लगा लो, ये चीज़ हो गई तो काम ख़राब है। यहाँ पर अब कोई दिक्कत नहीं है किसी भी तरह की। ये चीज़ मारुति भी कर सकती है, ये ऐसे ऐसे वाले डिजाइन, लेकिन नहीं करते, सही करते हैं भाई। रिलैक्स पोजीशन, बड़ा सा फुटवेयर की टांगें फैली हुई हैं तो आराम से रहें, बीच में पैडलों के बीच में जगह है। छोटी छोटी चीज़ें हैं जो डिज़ाइन से ऊपर रखी जानी चाहिए कंफर्ट के तौर पे, और वो चीज़ इसमें रखी हैं। चलो अब क्या करें, अपने हिसाब से सेट है। हाँ अब पीछे दिखा देता हूँ, टी टी किससे, अच्छा चाबी का रिमाइंडर भाई देखो बताता रहेगा टी करके कि भैया चाबी निकाल लो, भूल गए हो, ले देखो हो गया बंद। चलो ये यहाँ रख देते हैं, बाकी पीछे दिखाता हूँ अब आपको। ये हाँ तो ये है अपनी कहानी। ब्लैक के साथ ग्रीज का कॉम्बिनेशन है, उसके साथ बढ़िया बटन वटन दे रखा है, रियर के लिए भी कोई कोई दिक्कत नहीं है। उसके अलावा स्पीकर ग्रिल है, वो लगवा ही लोगे आप। और साथ में आवाज़ आते है किस पे, अंडर थाई सपोर्ट नाप के यहाँ पर सीट पे। ए, हाँ तो ये है पीछे का स्पेस, मेरी पाँच पाँच है तो उस हिसाब से आप देख लो, आगे पीछे मैं ही बैठा हूँ। बाकी आपने अदर वीडियोस में देख ही लिया होगा, क्योंकि वेरिएंट चेंज होने से अंडर थाई सपोर्ट वगैरह चेंज नहीं हो रहा, तो छः छः फीट के बंदों ने ही बैठ के आपको दिखाया, उससे आप रेफरेंस ले सकते हो। बाकी यहाँ पर हो गया अपना लैंप, सेंटर कैबिन, और ये है पूरा समा। यहाँ पर आपको नीचे मिल गया हम्प, जो कि इतना ऊंचा लगभग है, ओके रिपोर्ट वाला ऊंचा है। यहाँ पर आ गया अपना बॉटल होल्डर, और पीछे फिक्स है अपना हेडरेस्ट, आर्मरेस्ट वगैरह इसमें नहीं मिलता। लेकिन साइड में ये इतने बड़े बड़े बोस्टर दिए हुए हैं, आपको थोड़ा बिठा के रख लेंगे। वैसे मैंने देखा जब ब्रेजा वगैरह लेते हैं हम, इससे महंगी गाड़ी है, उसमें आपको बेस मॉडल में बिल्कुल पीछे फट्टा सा मिल जाता है ना, पीछे हेडरेस्ट भी नहीं, बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट। लेकिन इसमें भी आपको ऐसे बल्जेस दिए हुए हैं, बोस्टर दिए हुए हैं, तो काम तो है भाई। और इतनी कम कीमत रखते हुए, मतलब सारी चीज़ें आप डिमांड करते हैं, अब डिमांड करते हो चीज़ें मिलती हैं तो उनकी कीमत होती है ना, पैसा लगता है, लेकिन उसको अभी कंट्रोल में रखा, बहुत बढ़िया चीज़ है। अब भाई इसमें central locking है तो पीछे रिक्वेस्ट सेंसर होना चाहिए। हाँ भाई क्या बात है, बेस मॉडल है फिर भी सब कुछ है। तो ये आपको मिल जा रहा है इस तरह से पूरा का पूरा बूट्स पे तीन सौ बयासी लीटर का, थ्री एटी टू लीटर का। बाकी लैंप इसमें नहीं मिलता। और अगर स्पेयर व्हील की बात करें तो आपको एक सौ पैंसठ अस्सी चौदह ही मिलेगा, बिल्कुल वही मिल रहा है। और कोई लो प्रोफाइल नहीं है, कभी भी चेंज करना है, पंचर होता है तो आप उसे लगा के ज़िंदगी बिता सकते हो, ठीक है। और इसको करता है बंद। लिप भी दे रखी है इसमें, बेस मॉडल में भी कटौती कोई नहीं है भाई, पूरे पूरे मतलब प्रोफाइल जचाने के लिए ये जच रही है ना इससे, तो वो चीज़ करने के लिए पूरा। यार मुझे रियर लुक ऐसे अच्छा नहीं लगता, मेरे को जब भी गाड़ी दिखनी चाहिए स्पेशली ये, तो ये दिखना ही चाहिए। ये है मस्त भाई, मेरा बस चले तो मैं लेके सीधा जो इग्निशन है ना उसी पे ये लाइटें ऑन करवा दूँ, गाड़ी जब तक चलेगी लाइटें ऑन रहेंगी। भाई हो रहा है आजकल, मेरी एक्सयूवी है, मैं कंपेयर नहीं कर रहा, लेकिन ये फीचर पॉसिबल है। डे टाइम रनिंग लाइट सिर्फ फ्रंट की नहीं होती, day time running light rear की भी है वो। और क्या चाहिए, ब्रेक दबेगी तो अलग जली जाती है वो। अब क्या बच रहा है, ये यहाँ आ जाओ इंजन बे की तरफ। हम्म हाँ हैवी हैवी थोड़े थोड़े उन्नीस बीस हैवी, मतलब उन्नीस बीस हैवी क्यों कह रहा हूँ, पहले उन्नीस होता था अब बीस है, फ़र्क है हैवीनेस में, है ना, ऐसे ही फाइव स्टार नहीं आ जाते। <laughs> तो यहाँ पर आपको मिल जाता है इस हैवी से बोनट के नीचे three cylinder engine, three cylinder से ही मत एकदम बिदक जाना भाई, वन पॉइंट टू लीटर ही है, डिस्प्लेसमेंट सेम है बारह सौ सीसी। और अगर बात करोगे इसके पावर की, वो है एट्टी बी एच पी, टॉर्क है एक सौ ग्यारह एन एम का। यहाँ पर है अपना A B S E B D, नीचे कवरिंग दे रखी है, बेस मॉडल में भी इंप्रेसिव चीज़ है। इसको करते हैं एक बार बंद। और हाँ, केवल थ्री सिलेंडर ऐसे ही नहीं दे दिया खुशी खुशी में कॉस्ट कटिंग के लिए, भाई थ्री सिलेंडर दिया है एक रीज़न से। पहले तो एफिशिएंट है दोनों वे में, भाई माहौल को भी मतलब वातावरण को, पर्यावरण को बचाएगा। बहुत कम ये जो वो है ना, क्या कहते हैं इमिशन नॉर्म, उनको बहुत बढ़िया तरह से फॉलो करता है। और दूसरी चीज़ माइलेज, माइलेज दे देता है ये चौबीस पॉइंट सात नौ का, twenty four point seven nine petrol में। पेट्रोल भाई ये आठ आठ सौ सीसी से भी ज़्यादा <laughs> फिगर हो गई है, ये ऑल्टो पोल्टो से भी ज़्यादा फिगर हो गई है, आप समझ रहे हो, बारह सौ सीसी में यही है इंजन का कमाल। और उसके साथ आ जाओगे अगर ऑटोमेटिक में ए एम टी में, तो भाई वो तो पच्चीस क्रॉस कर जा रहा है, पच्चीस पॉइंट सात एक का। और सी एन जी अगर ले ली, हालांकि ये बेस मॉडल में नहीं है सी एन जी, लेकिन फिर भी सी एन जी में तो तैंतीस प्लस, थर्टी थ्री प्लस दे रहा है, क्या ही कहना है भाई। इसने बहुत इंप्रेस करा है। जब लॉन्च हो रही थी, मैं लॉन्च इवेंट में था और मैं ये सोच रहा था अंदर से कि भाई काश काश छः पॉइंट नौ नौ रख दें, क्योंकि पहले छः लाख छप्पन हज़ार की थी ये पिछली जनरेशन जो ये वाली है, छः छप्पन की होती थी। तो हम तो ये कहेंगे यार इतनी सारी चीज़ें तब मस्त लुक कर दिया, स्टैंडर्ड फीचर डाल दिए हैं, five star rating है, कुछ कीमत तो बढ़नी चाहिए ना। और वो पचास हज़ार ठीक थी, चल भी जाता इस लुक के साथ, इन सारी चीज़ों के साथ। लेकिन नहीं, कंपनी ने बहुत ज़बरदस्त काम किया। इंट्रोडक्टरी रखा है भले, लेकिन फिर भी छः लाख उन्यासी हज़ार रुपये कीमत रख के कुल यार पच्चीस छब्बीस हज़ार रुपये बढ़ाए हैं पिछली बारी से। बहुत सही चीज़ करी है और आगे भी मैं उम्मीद कर रहा हूँ इसी तरह से फॉलो अप रहेगा। ये मतलब कीमत को लेकर स्पेशली, देखो बाकी चीज़ें तो हैं, सेफ्टी को लेकर है ही है, लेकिन कीमत को लेकर स्पेशली आगे इंट्रोडक्टरी जब खत्म हो तो भी बहुत ज़्यादा ना बढ़े कीमत, बढ़िया करके रखे, लोगों का प्यार मिलता ही रहेगा। और जिस तरह से मैं खुद खुश हूँ भाई, मैं मारुति लवर रहा हूँ शुरुआत से, आपने देखा है मुझे, बलेनो भी लिया मैंने, सबने ट्रोल करा, <laughs> मैंने फ्रॉन्क्स भी लिया है, ट्रोल करा, मैंने जिमनी भी लिया है। मैं सिर्फ इसीलिए नहीं लेता कि भाई मुझे कंपनी अलग से बोल देती है कि भाई तू ले ले, कुछ पैसा दे देती है। मैं इसीलिए लेता हूँ क्योंकि मैं रोज़मर्रा चलने के लिए गाड़ी ले रहा हूँ, सर्विस सेंटर ले जाने के लिए नहीं ले रहा। गाड़ी लेता हूँ, बस तेल डलवाता हूँ, सर्विस जब ड्यू हो जाती है तो सर्विस कराओ, that's it. उसके अलावा शक्ल नहीं देखता कभी सर्विस सेंटर की। यही है मारुति, और जब बेचने निकलो चुपचाप बिक जाती है, आपकी कंडीशंस पे बिकती है। यही है मारुति। और अब फाइव स्टार हो गए, अब तो ये भी है मारुति। ओवरऑल एंड करते हैं बेस मॉडल को, एल एक्स आई नई वाली 2024 डिज़ायर, कीमत है छः लाख उन्यासी हज़ार रुपये एक्स शोरूम। और अगर ऑन रोड की बात करोगे तो उत्तराखंड में रुद्रपुर में आकांक्षा ऑटोमोबाइल में आपको पड़ेगी लगभग लगभग सात लाख पचासी हज़ार रुपये की ऑन रोड। गाड़ी आपको अच्छा लगे, वीडियो अच्छा लगा हो, मारुति का मूव अच्छा लगे हो, standard safety features, five star कुछ भी अच्छा लगा हो तो भाई लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, दोस्त का सब्सक्राइब कर लेना sansCARi sumit चैनल को। जय हिंद।